Hello everyone, myself CA Kajal Derolia. उम्मीद करते सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। हमारा आज का जो सेशन है वो बेसिकली बेस्ड है on nature of human resource management. जैसा कि हमने लास्ट दो क्लासेस में बताया था कि हम Human Resource Management का पूरा कंप्लीट थ्योरी का डिस्कशन करेंगे एंड ओवरऑल सात कंटेंट थे जिस पे हमें डिस्कशन करना था। लास्ट क्लास में हमने ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर से रिलेटेड सारे टॉपिक्स अपलोड किए थे और आज की हमारी क्लास बेसिकली बेस्ड है on nature of human resource management. तो कंटेंट में जो ओवरऑल सात पॉइंट्स थे उसमें आज हमारा सेकंड पॉइंट पे डिस्कशन है। अब देखो यहाँ से भी एमसीक्यूज बनते हैं तो इसलिए पहले हम लोग डिटेल डिस्कशन कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग एमसीक्यू सेशन भी बहुत जल्दी डील करेंगे। चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना आज का सेशन, जहां बेसिकली हम लोग को डिस्कस करना है nature of human resource management. सबसे पहला नेचर है परवेजिव फोर्स। परवेजिव का मतलब होता है जो हर जगह एग्जिस्ट करता हो। क्लियर? तो देखेंगे अगर हम लोग HRM के सेंस में बात करें तो no doubt human resource management basically हर एक ऑर्गेनाइजेशन का इंटीग्रल पार्ट है, इनहेरेंट पार्ट है और इसका नेचर कैसा होता है, परवेजिव नेचर का, कि आप देखोगे कि ये हर एक ऑर्गेनाइजेशन में हर एक लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे प्रेजेंट होता है। क्योंकि बेसिकली अगर हम लोग बात करें ऑर्गेनाइजेशन की तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो, हर जगह आपको ह्यूमन that is employees तो मिलेंगे ही मिलेंगे। बिना एम्प्लॉयज़ के कोई ऑर्गेनाइजेशन तो स्टार्ट हो ही नहीं सकता। तो एम्प्लॉयज़ को हर एक जगह मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए बताया गया है कि इसका नेचर कैसा है, परवेसिव नेचर, that is इसकी एग्जिस्टेंस हर जगह आपको मिलेगी, हर एक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे, हर एक लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे। क्लियर? तो देखते हैं क्या लिखा है। Human resource management is an inherent part of an organisation. It is pervasive in nature and present in all enterprises at all levels of management. It is a responsibility of each manager to select the right candidate under him and pay attention to the development and satisfaction of such subordinate. तो देखो पहली तीन लाइन में तो यही चीज़ लिखा हुआ है कि Human Resource Management एक बहुत इनहेरेंट और इंटीग्रल पार्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन का, दैट इज इंपॉर्टेंट पार्ट. ये परवेसिव नेचर का है, दैट is इसकी एग्जिस्टेंस आपको हर ऑर्गेनाइजेशन में हर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे मिलेगी। नेक्स्ट ये बताया है कि इनकी बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि ये लोगों को, किन लोगों को जो बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन के लिए राइट कैंडिडेट है उनको सेलेक्ट करते हैं, उनका डेवलपमेंट करते हैं और उनको सेटिस्फाई करते हैं। एंड उनके सेटिस्फैक्शन का भी ध्यान रखते हैं कि बेसिकली जो मोटिव से वो आपका ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन कर रहे हैं उन एम्प्लॉयज़ का वो मोटिव भी फुलफिल होना चाहिए, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में जो भी एम्प्लॉय आपने अपॉइंट किया अगर आप उसका मोटिव फुलफिल नहीं कर पाओगे तो उस केस में वो आपके ऑर्गेनाइजेशन से स्विच कर जाएगा। क्लियर? तो बेसिकली आप लोग बोलोगे मैम हम लोग के लिए तो परवेजिव फोर्स ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इसका नेचर है, बट जो इसका कंटेंट है ना वो समझना इसलिए रेलेवेंट है क्योंकि इस कंटेंट से भी बहुत सारे एमसीक्यूज बनते हैं। Next, result oriented, no doubt ये रिजल्ट ओरिएंटेड है। रीजन बीइंग जो एचआर मैनेजर होता है, that is human resource manager, उनका काम यही होता है कि वो मैनेजमेंट और एम्प्लॉयज़ के बीच में एक लिंक बनते हैं। और लिंक किस तरीके से बनते हैं कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन का गोल होता है वो वो एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करके अचीव कराते हैं। देखो बेसिकली जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर होता है ना, वो दोनों चीज़ का ध्यान रखता है, वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल का भी ध्यान रखता है एज वेल एज एम्प्लॉयज़ के भी गोल का ध्यान रखता है। इसीलिए बहुत ईजिली वो ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को अचीव कर पाते हैं अपने ह्यूमन रिसोर्स को मोटिवेट करके। क्लियर? एंड साथ ही साथ जब वो गोल अचीव करते हैं ना, तो वो इस चीज़ का भी ध्यान रखते हैं कि goal effective and efficient manner में वो अचीव कर पाए। Clear? That is least cost लगे एंड ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो पाए रिसोर्सेज का, दैट इज रिसोर्सेज का कम से कम वेस्टेज हो। क्लियर? तो देखो पॉइंट में बोला है रिजल्ट ओरिएंटेड में कि it aims at achieving organisational objectives through the optimum utilization of human resources, कि ह्यूमन रिसोर्सेज का बेस्ट यूटिलाइजेशन करके ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को या ऑब्जेक्टिव्स को भी अचीव करवाते हैं। क्लियर? Next, tactful approach. देखो टैक्टफुल अप्रोच या कह लो टैक्टफुल बिहेवियर तो उनको रखना होता है, क्योंकि बेसिकली जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर होते हैं इनको अपनी स्किल और सेंसिटिविटी दोनों चीज़ दिखानी होती है। स्किल भी दिखाना होता है कि कैसे ये कम्युनिकेट कर रहे हैं, और दूसरा लोगों की तरफ इनको थोड़ी सी सेंसिटिविटी भी रखनी होती है। ऐसा नहीं कि डरा धमका करके अपना कोई भी काम कंप्लीट करा सकते हैं, नहीं। जब ये पीपल के साथ डील करते हैं ना, तो इनको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि एक तो ये अपनी स्किल प्रॉपरली यूज़ करें और दूसरा उन लोगों की तरफ थोड़े से सेंसिटिव रहें, सो that ये अपनी बात प्रॉपरली उनको कन्वे कर पाएँ, उनके गोल्स को, उनके मोटिव को समझ पाएँ कि वो ऑर्गेनाइजेशन क्यों ज्वाइन किए हैं, एंड उनको ये चीज़ समझा पाएँ, मोटिवेट कर पाएँ इसके लिए कि अगर वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करेंगे तो ही वो अपने पर्सनल गोल को भी अचीव कर पाएंगे। Clear? HRM deals with the people who are distinct from one another. Thus, the manager needs to apply diverse strategies and tactics at different point of time and in different situations. No doubt ये तो क्लियर है, क्योंकि देखो हर एक पीपल का जो मोटिव है ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करने का वो अलग होता है। सिंपली देखो ध्यान रखना कि कुछ लोगों को सिर्फ और सिर्फ मॉनेटरी अप्रेजल चाहिए होता है, बट कुछ लोग नॉन मॉनेटरी अप्रेजल में भी खुश होते हैं। बस बेसिकली उनको रिस्पेक्ट की रिक्वायरमेंट होती है, गुड इन्वायरमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो हर एक पीपल का ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करने का रीज़न अलग होता है। आप एक ही स्ट्रैटेजी अगर सारे एम्प्लॉयज़ पे अप्लाई करोगे तो नो डाउट आप कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। मतलब जो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर है वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता। उनको डाइवर्स स्ट्रैटेजीज मतलब अलग अलग स्ट्रैटेजीज अप्लाई करनी होती है, अलग अलग टैक्टिक्स अप्लाई करनी होती है जब वो अलग अलग लोगों के साथ डील करते हैं। Clear? At different point of time and in different situations. अलग अलग समय पे अलग अलग सिचुएशन में उनको अलग अलग पॉलिसीज या कह लो कि अलग अलग स्ट्रैटेजीज अपनानी होती है, तभी वो सारे के सारे एम्प्लॉयज़ को प्रॉपरली सेटिस्फाई रख पाएंगे, उनको रिटेन करके रख पाएंगे ऑर्गेनाइजेशन में। Clear? Next one is integrative action. Integrate का मतलब सिंपली क्या होता है, जहां हम सारे के सारे फंक्शंस को, सारे रिलेशंस को साथ लेकर के चलते हैं। लिखा है it focuses on maintaining cordial relations among the employees at different levels and also addresses employees grievances. Human resource management में ये चीज़ भी होती है कि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ उनको अच्छा रिलेशन मेंटेन करके चलना होता है, और वो एम्प्लॉयज़ जो अलग अलग लेवल्स पे काम करें हर एक के साथ उनको अच्छा रिलेशन मेंटेन करके चलना पड़ता है, सो that वो अपनी प्रॉब्लम्स भी शेयर कर सके, अपने मोटिव भी शेयर कर सके एंड गोल्स भी अचीव कर सके। Clear? Next, continuous process. No doubt continuous process है क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन से एम्प्लॉयज़ कभी भी ख़त्म नहीं हो सकते। तो Human Resource Management एक ऐसा प्रोसेस है जो लाइफ लॉन्ग चलेगा जब तक ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट कर रही है। तो it is an ongoing process of procurement, development and redirection of personnel towards the organizational goals. It can not be completed in a day, week और मंथ। अगर आप ये सोचोगे कि Human Resource Management का काम सिर्फ एक या दो दिन का है, एक, एक बार उन्होंने मोटिवेट किया और सारे एम्प्लॉयज़ अपने काम पे लग जाएंगे, सारे एम्प्लॉयज़ गोल्स अचीव करने पे लग जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता। Human Resource Management मतलब बेसिकली ये होता है कि हर एक एम्प्लॉय को आपको रेगुलर बेसिस पे या फ्रिक्वेंटली आप कह लो कि मोटिवेट करना होता है, प्रमोशन देना होता है, इंक्रीमेंट देना होता है, सेटिस्फाई करना होता है, सो that वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव कर पाए। क्लियर? तो it is a continuous process, that is human resource management एक दिन का, एक हफ्ते का या एक महीने का काम नहीं होता, बल्कि जब तक ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट करती है वो हर दिन चलता है, क्योंकि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको आपको डेली बेसिस पे मैनेज करना होता है। Clear? Next, it is future oriented. To sustain and grow in this competitive environment, organizations follow long-term strategic planning. Effective human resource management prepares people for current as well as future challenges, especially working in an environment characterized by dramatic changes. आप देखो फ्यूचर ओरिएंटेड तो है, कैसे है? जब हम ऑर्गेनाइजेशन में किसी एम्प्लॉय को अपॉइंट करते हैं तो हमने पहले बताया ना कि अपॉइंट करने से लेकर के उनको रिटेन करने तक का काम किसका? Human Resource Management का। तो अब उनको अपॉइंट करने के बाद जो भी मार्केट में न्यू टेक्नोलॉजी आ रही है, कोई भी न्यू सॉफ्टवेयर है, तो उससे रिलेटेड ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ये प्रोवाइड करना एम्प्लॉय को किसका काम है? ऑर्गेनाइजेशन का काम है। और ऑर्गेनाइजेशन अगर एम्प्लॉय पे पैसा लगा रही है, एम्प्लॉय को हर एक नई टेक्नोलॉजी से, सॉफ्टवेयर से अपग्रेड करा रही है, तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन का भी उसमें कुछ फ़ायदा होना चाहिए। और ऑर्गेनाइजेशन का यही फ़ायदा है कि अगर उनके सारे एम्प्लॉयज़ अपग्रेडेड होंगे, अपडेटेड होंगे उन टेक्नोलॉजीज से, उन चेंजेस से जो मार्केट में हो रहा है रिलेटेड टू बिजनेस, तो उस केस में वो सिर्फ आज के लिए नहीं बल्कि फ्यूचर में भी वो ऑर्गेनाइजेशन को सर्व कर पाएंगे। क्लियर? अब जैसे देखो पहले क्या था कि पहले मैनुअल अकाउंटिंग होती थी, बट आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो मैक्सिमम अकाउंटिंग होती है किसी ना किसी सॉफ्टवेयर पे, और बेसिकली वो सॉफ्टवेयर होता है टैली। तो अगर ऑर्गेनाइजेशन अपने एम्प्लॉयज़ को उनको ट्रेनिंग ना दे रिलेटेड टू टैली, तो उस केस में प्रॉब्लम क्या होगी कि आज तो मान लो कैसे भी काम चल जा रहा है, बट फ्यूचर में वो जो एम्प्लॉयज़ हैं वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेकार हो जाएंगे, एम्प्लॉयज़ वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए बर्डन बन जाएंगे। क्लियर? तो यही चीज़ बता रहा है कि जो Human Resource Management है ये एक ऐसा सोर्स है जिससे हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन को रेडी कर पाते हैं डायनामिक नेचर के लिए। डायनामिक नेचर मतलब जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के एनवायरनमेंट में कुछ ना कुछ चेंजेस चलता रहता है। तो जब हम अपने एम्प्लॉयज़ को अपग्रेड कर रहे हैं, जब हम एम्प्लॉयज़ को ऐसा बना रहे हैं कि वो किसी भी चेंज को अडाप्ट कर सकते हैं, तो उस केस में आप प्रेजेंट को तो लेके चल ही रहे हो, साथ ही साथ अपने फ्यूचर चैलेंजेस के लिए भी खुद को रेडी कर रहे हो। क्लियर? लिखा है to sustain and grow in this competitive environment, organisations follow long term strategic planning. Effective human resource management prepares people for current as well as future challenges, especially working in an environment characterized by dramatic changes. एक ऐसा environment जहाँ कुछ ना कुछ changes होता रहता है, उस environment के लिए भी आप अपने employees को update कर रहे हो, ready कर रहे हो। क्यों? क्योंकि क्योंकि आप उनको proper time पे training and development दे रहे हो। Clear? Next, people centric, no doubt human resource management मतलब ही क्या है, ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करना, मतलब एम्प्लॉयज़ को मैनेज करना। Human resource management continuously works towards the development of employees. There are various tools used to make the employees reach their maximum potential. Training programs are held to he- help employees enhance their skills and knowledges. Human resource management का काम ही यही होता है कि वो एम्प्लॉयज़ को, वो एम्प्लॉयज़ के डेवलपमेंट पे काम करें। बेसिकली बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जिनको यूज़ किया गया ताकि वो एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट कर सकें एंड उनका जो मैक्सिमम पोटेंशियल है, मतलब जो वो मैक्सिमम सर्व कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन को, उस लेवल तक उनको पहुंचा देना। तो बेसिकली ऐसा कहाँ होता है, जब आप उनको प्रॉपर एनवायरनमेंट दे रहे हो, प्रॉपर पे स्केल है उनका, उनको प्रॉपर रिस्पेक्ट मिल रही है, प्रॉपर ट्रेनिंग डेवलपमेंट मिल रही है, तो एम्प्लॉयज़ क्या करेगा, ऑर्गेनाइजेशन को अपना हंड्रेड परसेंट सर्व करेगा। क्लियर? और हंड्रेड परसेंट सर्व वो खुद नहीं करता, ये काम किसका, Human Resource Management का, कि उनको कराना पड़ता है। Clear? Training programs are held to help employees enhance their skills and knowledges. Monetary and non-monetary rewards structures are tuned to motivate the employees. और employees को time to time promotion and increment, जैसे monetary reward भी है, non-monetary reward भी है। Monetary reward में हो गया कि directly जब हम उनको पैसा दे रहे हैं, जैसे increment कर रहे हैं, उनका पैसा, उनकी सैलरी इंक्रीज कर रहे हैं। और नॉन मॉनेटरी रिवॉर्ड मतलब जैसे सिंपली क्या हो गया कि किसी भी तरह का कोई बेनिफिट उनको दे दिया जो कि कैश में नहीं है, अदर देन कैश है, that is in kind. Clear? तो ये बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन क्यों करती है, सो that employees ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट हो पाए और एम्प्लॉयज़ अपना हंड्रेड परसेंट सर्व कर पाए ऑर्गेनाइजेशन को। Clear? Next, enhance employee relations.
Human resource management helps to build a healthy relationship between the employees at various levels. It encourages mentoring and counseling to help employees in times of need. It aims at creating a culture in the organization that is conducive in learning and growth. ये तो क्लियर है कि जो Human Resource Management है बेसिकली इनका काम क्या होता है। Human Resource Management में हम यही करते हैं कि अपने एम्प्लॉयज़ के साथ एक हेल्दी रिलेशन बनाते हैं। देखो, अगर आपके एम्प्लॉयज़ खुश होंगे ना तो आपके ऑर्गेनाइजेशन का सारा गोल्स आप अचीव कर सकते हो, ये बहुत बड़ा फैक्ट है। और इसमें यही चीज़ बता रहा है कि Human Resource Management का काम ही यही होता है कि वो अपने एम्प्लॉयज़ को इनकरेज करते हैं, मेंटर करते हैं एंड काउंसलिंग करते हैं उस पॉइंट ऑफ टाइम पर जब एम्प्लॉयज़ को ज़रूरत होती है किसी के एडवाइस की। क्लियर? तो अगर हम Human Resource Management की बात करें तो इनका एम क्या होता है at creating a culture in the organization, कि ऑर्गेनाइजेशन में एक ऐसा कल्चर बनाए that is conducive to learning and growth, जिसके थ्रू हमारे एम्प्लॉयज़ हमेशा लर्न करें और उनकी हमेशा ग्रोथ हो, क्योंकि अगर एम्प्लॉयज़ की ग्रोथ होगी तो ऑर्गेनाइजेशन की भी ग्रोथ होगी। Clear? And last point is interdisciplinary function. The knowledge that has influenced human resource management is interdisciplinary in nature. It derives knowledge from five major bodies: education, system theory, economics, psychology and organizational behavior. ये पांच चीज़ें हैं जो बेसिकली Human Resource Management की नॉलेज को इन्फ्लुएंस करती है। कौन-कौन सी? Education, system theory, economics, psychology and organizational behaviour. मतलब ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करने के लिए जो मैनेजर होते हैं वो एक तो एडुकेटेड होने चाहिए, उनको ऑर्गेनाइजेशन के सिस्टम की प्रॉपर थ्योरी समझनी चाहिए, इकोनॉमिक्स के बारे में समझे, दैट इज़ क्या गोल है ऑर्गेनाइजेशन का, क्या मॉनेटरी रिटर्न ऑर्गेनाइजेशन चाहता है, लोगों की क्या साइकोलॉजी है, क्यों उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन किया है, कैसा वो सोचते हैं, एंड ऑर्गेनाइजेशन का क्या बिहेवियर अपने एम्प्लॉयज़ की तरफ। बेसिकली ये पांच चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे Human Resource Management काम करता है। क्लियर? तो बेसिकली ये पांच चीज़ें हैं जो कि एक Human Resource Management के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो ओवरऑल अगर नेचर देखा जाए तो नेचर में नौ पॉइंट्स हैं। पहला है परवेजिव फोर्स, नेक्स्ट था result oriented, next tactful approach, then integrative action, then continuous process, then future oriented, people centric and last दो था हमारा enhance employee relations and interdisciplinary function. ये सारे नेचर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब देखो, अगर ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए तो उस केस में ना क्वेश्चन एमसीक्यू कहीं से भी बने बहुत ही ईजिली आप उसका आंसर कर पाओगे। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का टॉपिक हमारा क्लियर होगा। अगर आपको हमारी आज की क्लास पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, सो दैट आपको सारी क्लासेस की अपडेट्स एंड नोटिफिकेशंस टाइमली मिल जाएं। अगर आपको आज की क्लास में कहीं पे भी कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछना। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.